इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। zimet Cream एक स्टेरॉइड है जिसका उपयोग त्वचा की कुछ स्थितियों जैसे कि एक्जिमा, सोराइसिस, डर्मेटाइटिस और रैश के इलाज के लिए किया जाता है। यह सूजन, खुजली और लालिमा जैसे लक्षणों को कम करने में मदद करता है। आपको हमेशा zimet Cream का इस्तेमाल ठीक वैसे ही करना चाहिए जैसे आपके डॉक्टर ने आपको बताया है। अनुशंसित अवधि से अधिक के लिए क्रीम या मलहम का उपयोग न करें। इसे त्वचा पर एक पतली परत के रूप में फैलाएं। जब तक आपका डॉक्टर आपको ऐसा करने के लिए न कहे, उस क्षेत्र को पट्टी या प्लास्टर से न ढकें। आपको इस दवा का नियमित रूप से उपयोग करना चाहिए, लेकिन बड़ी मात्रा में इसका उपयोग न करें या निर्धारित से अधिक समय तक इसका उपयोग न करें। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या दो सप्ताह के उपचार के बाद भी आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है। Ezimet Cream के कुछ संभावित दुष्प्रभाव हैं, लेकिन हर कोई उन्हें प्राप्त नहीं करेगा। इनमें त्वचा का पतला होना या रंग में बदलाव, जलन, चुभन और खुजली शामिल हैं। अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप इनसे परेशान हैं या ये दूर नहीं होते हैं। अपने चिकित्सक को अपनी किसी भी चिकित्सा समस्या के बारे में बताएं जैसे कि त्वचा का पतला होना, त्वचा का कोई संक्रमण, टूटी हुई या अल्सरयुक्त त्वचा, मधुमेह और प्रतिरक्षा प्रणाली की समस्याएं। इसके अलावा डॉक्टर को अन्य दवाओं के बारे में सूचित करें जो आप ले रहे हैं, विशेषकर स्टेरॉइड। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।